नेशनल हाईवे पे कूड़ा फेंका जा रहा है। पहले तो मैं ये बोलूँगी कि एनजीटी ने पहले भी वहाँ पर फ़ाइन लगाया था, वो अभी तक केस कोर्ट में चल रहा है, वो हमारी municipality अभी तक दे नहीं पाई और कैपेबल भी नहीं है हमारी municipality देने के लिए। वो जो एक बार काम गलत हो चुका है वो दोबारा municipality के द्वारा दोबारा किया जा रहा है और वहाँ पर कचरा फेंका जा रहा है फिर से। तो इसका मतलब लोग तैयार हो जाएं उधमपुर के कि अब उन अब उन पर टैक्स बढ़ने वाले हैं, क्योंकि इनसे municipality से तो कुछ दिया नहीं जाना, एनजीटी ने फिर फाइन कर देना है, तो इन्होंने क्या करना है, अल्टीमेटली लोगों को टैक्स लगा देना है स्वच्छता के चक्कर में, नारा दे देना स्वच्छता का और टैक्स बढ़ा देना है। दूसरा, आप देख रहे हैं कि अगर आपने एक कॉन्ट्रैक्ट किया है सरकार ने, हमारी यूटी सरकार ने, door to door garbage collection का, तो सब सबसे पहले उस कॉन्ट्रैक्टर को आपने एक ऐसी जगह देनी थी जहां पर उस उसको इकट्ठा किया जाए कचरे को और फिर वहां उसको सेग्रीगेट किया जाए। कभी कभी सुई में करते हैं, कभी मांड में करते हैं, फिर वहाँ से चलते हैं वो। ये तो टूरिज़्म हो गया इनका, टूरिज़्म विभाग की तरह ना, कभी इधर कभी उधर कभी उधर। इन्हें ये नहीं पता कि हम इस तरीके से उधमपुर शहर के जगह जगह पॉकेट्स को गंदा कर रहे हैं, जबकि हमें एक ही जगह लेके गवर्नमेंट से एक ही जगह लेनी चाहिए थी और उस जगह को गवर्नमेंट यहाँ देती, क्योंकि आजकल municipality के ऊपर डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर के ऊपर कमिश्नर सेक्रेटरीज बैठे हुए हैं, तो किसके लिए बिठाए हैं सरकार ने? यही पॉलिसी बनाने के लिए बिठाए हैं ना कि कैसे किस शहर की समस्या को कम किया जाए। पर हमारे शहर की जो गार्बेज की समस्या है वो कभी कम नहीं हुई, हमेशा बढ़ती ही चली गई, बढ़ती, और अब आसपास के इलाकों को भी गंदा किया जा रहा है इसी municipality, उधमपुर municipality के द्वारा। तो फिर ये सीईओ वगैरह, ये मुझे समझ नहीं आती किस काम के लिए बिठाए हैं, या हमारे ऊपर डायरेक्टर क्यों हैं या उनके ऊपर कमिश्नर सेक्रेटरी क्यों हैं। तो मेरी आपके माध्यम से गवर्नर साहब से ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ काइंडली ज़रा उधमपुर शहर पे भी एक नज़र डालिए और उसको भी कोई राहत दीजिए, कम से कम एक अच्छा प्रोजेक्ट दे दीजिए ताकि लोगों को जो कचरे को सेग्रीगेट करना या उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए एक प्रॉपर जगह देनी चाहिए। गवर्नमेंट के पास बहुत लैंड है और प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनना चाहिए, तो लोगों को परेशानी ना आए, क्योंकि लोग हर महीने जो गार्बेज कलेक्शन हो रहा है उसके लिए पैसे दे रहे हैं। पर अगर आप बोलेंगे कि फिर एनजीटी लगाएगी, फिर उस पर टैक्स होगा, फाइन होगा और फिर लोग फिर पैसे देंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है। प्लीज़ हमारी उधमपुर की जनता पे थोड़ी सी रहम कीजिए और कुछ ऐसी पॉलिसी बनाइए ताकि उनको राहत मिले। आगे ही चारों तरफ बहुत गंदगी है, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के द्वारा बहुत ज़्यादा गंदगी फैली हुई है।